दोस्तों ये कहानी आपके जीने की सोच बतल देगी इसलिए इस वीडियो को पूरा देखे एक दिन एक किसान का बेल कुए में गिर गया वो बेल घंटों तक जोड़ जोड़ से रोता रहा और किसान सुनता रहा और विचार करता रहा कि उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं फिर उसने निर्ने लिया कि बेल काफी बुढ़ा हो चुका था तो उसे बचाने से कोई लाफ हने वाला नहीं था और इसलिए उसे कुए में ही दफना देना चाहिए ये डिसीजन लिया किसान ने अपने पड़ोशी को मदद के लिए बोलाया सभी ने एक एक फावडा पकड़ा और कोई में मिट्टी डालने शुरू कर दी जैसे ही बेल को समझ में आया कि ये क्या हो रहा है वो और जोर जोर से चिक चिक करोने लगा फिर अचाना कि ये आश्चरय जनक रूप से सांथ हो गया सब लोग चुप-चाप कोई में मिट्टी डालते रहे तभी किसान ने कोई में जहका तो वो आश्चरय से सन्न रह गया अपनी पीट पर पढ़ने वाली हर फावड़े की मिट्टी के साथ वो बेल एक आश्चरय जनक हरकत कर रहा था वो हिल हिल कर उस मिट्टी को नीचे गिरा देता था और फिर एक कदम बढ़कर उस पर चाड़ जाता था जैसे जैसे किसान और उसकी पड़ोसी उस पर फावड़े से मिट्टी गिराते वैसे वैसे हिल हिल कर उस मिट्टी को गिरा देता और एक सीड़ी उपर चड़ जाता जल्दी ही सब को आर्षे चकित करते हुए वो बेल कुए से किनारे पर पहुच गया और फिर कूद कर बाहर आ गया दोस्तो ध्यान रखे आपकी जीवन में भी बहुत तरह से मिट्टी फेकी जाएगी बहुत तरह की गंदगी आप पर गिरेगी जैसे कि आपको आगे बढ़ने से रोकने के लिए कोई बेकार में ही आपकी आलोचना करेगा कोई आपकी सफलता से इर्षा के कारण आपको बेकार में ही भलाबुरा कहेगा कोई आपसे आगे निकलने के लिए ऐसे रास्ते अपनाता हुआ दिखेगा जो आपके आदर्सों के विरद होंगे ऐसे में आपको हतोच साहित होकर कोई में ही नहीं पड़े रहना है बलकि साहस के साथ हर तरह की गंदगी को गिराक देना है और उसे सीख लेकर उसे सीड़ी बनाकर बिना अपने आदर्सों को त्याक किये अपने कदमों को आगे बढ़ाते जाना है सकारत्मक रहे, सकारत्मक जिये दोस्तों इस समसार में सबसे बड़ी संपति बुद्धी है सबसे बड़ा हत्यार धरिया है सबसे अच्छी सुरक्षा विश्वास है सबसे बढ़ा दवा हसी है और आपका पता है अश्यरी के बाद ये है कि ये सब निशुल्ख है फ्री में उपलब्थ है दोस्तों कहते हैं सत्यों को कहने के लिए किसी सपत की जरूरत नहीं होती नदियों को बहने के लिए किसी पत की जरूरत नहीं होती जो बढ़ते हैं जमाने में अपने मजबूत इरादों के बल उन्हें अपने मंजिल पाने के लिए किसी रत की जरूरत नहीं होती खुश रहे हैं सदा मुश्कूर आते रहे हैं वीडियो आपको कैसा लगा हमें कॉमेंट करके बताएं लाइक करें शेर करें अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ और सब्सक्राइब करना ना बोले साथी साथ बेल आइक और को भी दबा दे ताकि आने वाला वीडियो का कुमेंट